आप सभी मित्रों को कुमार राजेश का नमस्कार। आप में से शायद बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि हिंदी दिवस 14 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है। इसका जवाब मैं आपको देता हूँ। हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने एक मत से यह निर्णय लिया था कि हिंदी ही भारत की राजभाषा होगी। इसी महत्वपूर्ण निर्णय के महत्व को प्रतिपादित करने तथा हिंदी को हर क्षेत्र में प्रसारित करने के लिए राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा के अनुरोध पर सन उन्नीस सौ तिरपन से संपूर्ण भारत में 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब आपको यह मालूम हो गया है कि 14 सितंबर को क्यों हिंदी दिवस मनाया जाता है। वैसे तो वर्ष 1918 में महात्मा गांधी ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए कह दिया था। इसे गांधी जी ने जनमानस की भाषा भी कहा था। स्वतंत्र भारत की राजभाषा के प्रश्न पर 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को काफ़ी विचार विमर्श के बाद ये निर्णय लिया गया, जो भारतीय संविधान के भाग 17 के अध्याय की धारा 343 एक में इस प्रकार वर्णित है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ के राजकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। चूँकि ये निर्णय 14 सितंबर को लिया गया था, इस कारण हिंदी दिवस के लिए इस दिन को श्रेष्ठ माना गया। हिंदी दिवस के दौरान कई कार्यक्रम होते हैं। इस दिन छात्र छात्राओं को हिंदी के प्रति सम्मान और दैनिक व्यवहार में हिंदी के उपयोग करने आदि की शिक्षा दी जाती है, जिसमें हिंदी निबंध लेखन, वाद विवाद, हिंदी टंकन प्रतियोगिता आदि होती है। हिंदी दिवस पर हिंदी के प्रति लोगों को प्रेरित करने हेतु भाषा सम्मान की शुरुआत भी की गई है। तो मित्रों, आशा है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।